फ्रेंड्स, Dogs को कौन पसंद नहीं करता है? कुछ Dogs क्यूट नेचर के होते हैं, वाइल कुछ Dogs डेंजर नेचर के होते हैं। तो आज की वीडियो इसी से ही रिलेटेड होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top 10 Dangerous Dog Breeds के बारे में। तो बिना किसी देरी के let's get started. Number 10, wolf hybrid. जैसे कि इनके नेम से ही पता चलता है कि ये जो ब्रीड है ये वुल्फ से क्रॉस करी जाती है। इनमें वुल्फ जैसे बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ भी होती हैं। और इनकी ट्रेनिंग की बात करें तो इनकी ट्रेनिंग ईजी नहीं होती है, इनकी बहुत ही ज़्यादा हार्ड ट्रेनिंग दी जाती है, तब ये एक अच्छे डॉग बनते हैं। ये अलास्का, जॉर्जिया, हवाई और बहुत सारी जगहों पे बैंड है। इनके वेट की बात करें तो जो मेल्स होते हैं वो 17 केजीज से लेके 31 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 34 केजीज से लेके 60 केजीज तक होती हैं। हाइट की बात करें तो मेल्स 26 टू 33 इंचेस तक होती हैं और फीमेल्स 25 टू 32 इंचेस तक होती हैं। Number 9, German Shepherd. वैसे तो ये ब्रीड बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट और स्मार्ट होती है और अपने ओनर के लिए बहुत ही ज़्यादा लॉयल भी होती है, इसलिए इन्हें कई जगहों पे एज अ गार्ड डॉग रखा जाता है और इंडिया में ये बहुत ही मोस्ट पॉपुलर डॉग ब्रीड के नाम से भी जानी जाती है। इन्हें अगर खुला छोड़ दिया जाए या फिर इन्हें बैड ट्रेनिंग दी जाए तो ये खतरनाक हो सकते हैं। इन्हें कभी भी अगर लगता है कि इनके ओनर को या उन्हें खतरा है तो ये अलर्ट हो जाते हैं और अननोन पर्सन पे अटैक कर देते हैं। ये यूक्रेन, बर्मुडा, बेलारूस और बहुत सारी जगहों पे बैंड है। वेट की बात करें तो मेल्स 30 से 40 केजीज तक और फीमेल्स 22 से 32 केजीज तक होते हैं। और हाइट की बात करें तो मेल्स 60 से 65 सेंटीमीटर्स और फीमेल्स 55 से 60 सेंटीमीटर्स तक होती हैं। Number 8, boxer. ये जो ब्रीड है मोस्टली गार्ड डॉग की तरह पेट करी जाती है। इन्हें बहुत ही सारे खाने की ज़रूरत होती है और इनका जो फूड होता है वो भी बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होता है। ये इस वजह से क्योंकि इन्हें बहुत ही ज़्यादा पावर और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए होती है। इन्हें रोज़ अप टू 1 आवर की एक्सरसाइज चाहिए होती है और इन्हें इतनी सारी एक्सरसाइज और इतनी सारी फूड ना दिया जाए तो ये वीक हो जाते हैं। हाइट की बात करें तो मेल्स 57 से लेकर 63 सेंटीमीटर्स तक होते हैं और फीमेल्स 53 से लेकर 60 सेंटीमीटर्स तक होते हैं। वेट की बात करें जो मेल्स होते हैं वो 27 से लेकर 32 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 25 से लेकर 29 केजीज तक होते हैं। इस ब्रीड को किड से दूर रखने के लिए कहा जाता है क्योंकि ये एग्रेशन में सबको भूल जाता है और किसी पे भी अटैक कर देते हैं। Number 7, Great Dane. ये ब्रीड बहुत ही बड़ी होती है और इनकी हाइट ही इनकी पावर डिनोट करती है। ये German Shepherd से थोड़ी सिमिलर होती है, जैसे कि लॉयल होना अपने ओनर के लिए और इंटेलिजेंस इनकी, और ओनर को खतरा होने पर अननोन पर्सन पे अटैक कर देना और हमेशा अलर्ट रहना। और यही चीज़ इनको नंबर सेवन पे लेके आती है। हाइट की बात करें तो मेल 76 से लेके 86 सेंटीमीटर्स तक होते हैं और फीमेल 71 से लेके 81 सेंटीमीटर्स तक होते हैं। वेट की बात करें तो मेल्स 54 से लेके 90 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 45 से लेके 59 केजीज तक होती हैं। ये ब्रीड यूरोप में पाई जाती है, इसलिए इनका प्राइस ज़्यादा होता है। ये बरमूडा आइलैंड्स, यूक्रेन, बेलारूस और बहुत सारी जगहों पे बैंड भी है। Number six, Tibetian Mastiff. अगर आप इस ब्रीड को देखोगे तो आपको शायद एक बेयर लगेगा, लेकिन ये एक डॉग ब्रीड होती है। इन्हें बहुत सारी एक्सरसाइज करनी पड़ती है क्योंकि इनका वेट बहुत ही ज़्यादा जल्दी बढ़ जाता है और ये बहुत ही जल्दी कमज़ोर या कह लो वीक हो जाते हैं। वेट की बात करें इनके तो मेल्स 47 से लेके 73 केजीज तक होता है और फीमेल्स 34 से लेके 54 केजीज तक होते हैं। हाइट की बात करें तो मेल्स 66 से लेके 76 सेंटीमीटर्स तक होते हैं और फीमेल्स 61 से लेके 71 सेंटीमीटर्स तक होते हैं। इनकी प्राइसिंग की बात करूँ तो ये वैसे तो लैक्स में होते हैं, लेकिन अगर आप इन्हें फुल्ली ट्रेंड बाय करोगे तो ये आपको करोड़ों में भी मिल सकते हैं। Number five, Dogo Argentino. ये ब्रीड पास टाइम में हंटिंग के लिए यूज़ करी जाती थी। इन्हें छोटे मोटे एनिमल्स हो गए जैसे कि अपना वाइल्ड पिग्स हो गए और डेयर्स हो गए, इस तरह के एनिमल्स को हंट करवाने के लिए यूज़ करा जाता था। और ये डॉग फाइट में भी बहुत ही बड़े चैम्पियन रहा करते थे। ये यूके, टर्की, सिंगापुर और न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया में बैंड है। इनके वेट की बात करें तो मेल्स 40 से लेके 45 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 35 से लेके 40 केजीज तक होती हैं। हाइट की बात करें तो मेल्स 60 से लेके 68 सेंटीमीटर्स तक होते हैं और फीमेल्स 60 से लेके 65 सेंटीमीटर्स तक होती है। और ये जो ब्रीड होती है अकेले एक वाइल्ड पिग को मार सकती है, किल कर सकती है। इनकी पावर इतनी ज़्यादा होती है और इसीलिए ये number five. Number four, Doberman Pinscher. Friends, अगर आपके पास ये ब्रीड रहती है तो आप उससे थोड़ा बच के रहें और बच्चों को उनके पास ना जाने दें। इनकी लॉयलनेस की वजह से इन्हें बहुत सारी जगहों पे एज अ गार्ड डॉग रखा जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होते हैं। आप इस वीडियो को देख के इनकी जो फास्टनेस है, इनकी जो एथलेटिक पावर है, उसे आप देख सकते हो। ये अभी एक डॉग है, नॉर्मली भाग रहा है। इनकी हाइट की बात करें तो ये मेल्स 26 से लेकर 28 इंचेस तक होते हैं और फीमेल्स 24 से लेकर 26 इंचेस तक होती हैं। वेट की बात करें तो मेल्स 40 से लेकर 45 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 32 से लेकर 35 केजीज तक होते हैं। ये ब्रीड कई जगहों पे बैंड है और कई जगहों पे आपको इन्हें रखने से पहले, पेट करने से पहले एक स्पेशल अरेंजमेंट करवाना पड़ता है।
Number three, Rottweiler. ये जो ब्रीड होती है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है और इनके जो टीथ होते हैं और डॉग के कंपैरिजन में ज़्यादा पावरफुल होते हैं। अगर ये किसी चीज़ को अपने दांतों से पकड़ लेते हैं तो ये इसे छोड़ते नहीं है, आपको बहुत ही ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी तब भी शायद ही छोड़ेंगे। ये इक्वाडोर और बरमूडा आइलैंड्स पे बैंड है और साथ ही साथ आपको अगर इन्हें आयरलैंड या सिंगापुर या रोमानिया, पोर्टुगल में ओन करने से पहले, पेट करने से पहले स्पेशल रिस्ट्रिक्शंस लेने पड़ेंगे। इनके वेट की बात करें तो मेल्स 50 से लेके 60 केजीज तक होते हैं, फीमेल्स 35 से लेके 48 केजीज तक होते हैं। हाइट की बात करूँ तो मेल्स 61 से लेके 69 सेंटीमीटर्स तक होते हैं और फीमेल्स 56 से लेके 63 सेंटीमीटर्स तक होते हैं। इनकी बार्किंग साउंड बहुत ही ज़्यादा लाउड होती है और अगर कोई इनकी स्ट्रेंजर सबसे पहली बार अगर इनकी बार्किंग साउंड सुनेगा तो वो एक ही बार में डर जाएगा, इसीलिए ये गार्ड डॉग के लिए अच्छे रहते हैं। Number two, Japanese Tosa. ये बेसिकली एक मैस्टिफ ब्रीड है और इसे टोसा इनो के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें देखते ही डर लग जाता है। ये ब्रीड डॉग फाइट्स में बहुत ही ज़्यादा फेमस थी। ये कई केजी मीट खा जाते हैं, इसीलिए बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली ब्रीड भी कहलाई जाती है। ये यूके, टर्की, ऑस्ट्रेलिया, बहुत सारे आइलैंड्स, इसराइल, मलेशिया और भी बहुत सारी जगहों पे बैंड है। इनके हाइट की बात करें तो 24.5 इंचेस से लेके 32 इंचेस तक होते हैं और इनके वेट 36 से लेके 61 केजीज तक होता है। Number one, Pitbull. ये एक ऐसी ब्रीड है जिसे स्पेशली अमेरिका में किलिंग डॉग के नाम से जाना जाता था और ये किलिंग डॉग के नाम से क्यों जाने जाते हैं मैं आपको बाद में बताता हूँ। इस ब्रीड का जो नेम है Pitbull इसलिए है क्योंकि जब ये पिट में उतारे जाते तो ये एक बुल या मॉन्स्टर की तरह लड़ते थे, इसलिए पिट का बुल, Pitbull. ये बेसिकली हंटिंग या वॉर डॉग के लिए अच्छे होते हैं। इन्हें पेट रखना इजी नहीं होता, इनको बहुत ही हार्ड होता है। इस ब्रीड ने अमेरिका में एवरेज 250 प्लस लोगों की जान ले लिया है, इनको मार दिया है और इसीलिए ये किलिंग डॉग के नाम से जाने जाते हैं अमेरिका में और यही रीज़न है इनके किलिंग डॉग के नाम का। इनके वेट की बात करें तो मेल 60 से लेके 30 केजीज तक होते हैं और फीमेल्स 14 से लेके 27 केजीज तक होते हैं। हाइट की बात करें तो ये 36 से लेके 53 सेंटीमीटर्स तक होते हैं। ये ब्रीड टोटल 12 कंट्रीज में बैंड है, जैसे कि America obviously, New Zealand, Brazil और भी बहुत सारी जगहों पर। इन्हें पिट मॉन्स्टर के नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था पिट का बुल या फिर पिट का मॉन्स्टर।
फ्रेंड्स, ये थे कुछ top ten dangerous dog breeds. अगर आप किसी और बर्ड, एनिमल या फिर वाइल्ड लाइफ रिलेटेड इंफॉर्मेशन पाना चाहते हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जैसे ही मैं उस कमेंट को पढ़ूंगा मैं ज़रूर से उससे रिलेटेड वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा।
So this was all about top 10 dangerous dog breeds. मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thank you very much.